तो आप सभी को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। होली के साथ होलिका में हमारी सारी परेशानियां, हमारी आपकी सारी परेशानियां, सारी दिक्कतें, सारी नेगेटिविटी जलकर राख हो जाए और होली के रंगों की तरह हमारी खुशियां, हमारी आपकी खुशियां और संपत्ति, वेल्थ अनेक गुना हो, बढ़े, खुशियां दे सबको। ऐसी शुभकामनाएं आप सबको मैं दे रहा हूं। मुझे लगता है धीरज जी पहली बार लाइव सेशन में जुड़े हमारे साथ, नीतीश जी पहले जुड़े हैं लाइव सेशन में।
जी सर। हाँ।
अच्छा, मार्केट में बड़ी उठा पटक हम देख रहे हैं, खास तौर पे जो mid cap small cap stocks है उसके अंदर। तो आज हम पहले थोड़ा Nifty के ऊपर चर्चा करेंगे और फिर मिड कैप के विषय में चर्चा करेंगे और एस्ट्रोलॉजिकल ट्रांजिट्स जो हो रही है उसकी चर्चा करेंगे और एक बहुत ही अफलातून multibagger स्टॉक जो मैं लेके आया हूं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। Ready everyone? Eager to know? Okay, चलिए तो पहले चलिए पहले एस्ट्रोलॉजिकल प्लेनेटरी ट्रांजिट उसका डिस्कशन करते हैं। मैं अपना स्क्रीन शेयर करूंगा और आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं। अगर मोबाइल पे ज्यादा अच्छे से ना दिखाई दे तो कोई बात नहीं, इसका रिकॉर्डेड वर्जन यूट्यूब पे अपलोड होगा और वो आप अपने कंप्यूटर पे या आईपैड पे, टैबलेट पे देख सकेंगे बड़ी स्क्रीन में। तो चलिए मैं शेयर करता हूं अपना स्क्रीन। बताइए क्या आपको मेरा स्क्रीन दिखाई दे रहा है? ठीक है, तो यहाँ अभी हम देख रहे हैं ये ट्रांजिट चार्ट है आज का, और बुध नीच राशि से गोचर कर रहा है और ये सिर्फ आज के लिए नहीं है, काफी दिनों से बुध नीच राशि में था, लेकिन अब जल्दी ही बुध नीच राशि से निकलने वाला है। नीच राशि में उसने प्रवेश किया 6 मार्च को अच्छा, कौशल जी ने हाथ खड़ा किया है, आ, कुछ पूछना चाहते हैं या कंफर्मेशन दे रहे हैं कि आपको आवाज सुनाई दे रहा है? ठीक है, चलिए। तो बुध नीच राशि में गोचर कर रहा था 6 मार्च से लेकर के, और अभी इसका गोचर चेंज होगा, राशि परिवर्तन होगा आज रात को साढ़े नौ बजे। आज रात को साढ़े नौ बजे बुध मीन राशि को छोड़ करके मेष राशि में प्रवेश करेंगे। बुध वाणी का कारक है, कम्युनिकेशन का कारक है, साथ ही बुध व्यापार का कारक है। तो Stock market में वॉलेटिलिटी भी हम बुध के कारण देखते हैं, और हमने देखा कि Nifty, Banknifty में बड़ी उठापटक हमने मार्च के महीने में देखी है, और उसका कारण ये है बुध नीच राशि में था, साथ ही सूर्य भी बुध के नजदीक था, तो बुध अस्त भी हो रहा था। लेकिन आज रात को साढ़े नौ बजे बुध नीच राशि से बाहर निकलेगा, मेष राशि में गोचर करेगा, और हमने ऑलरेडी देखा है Nifty में बाउंस की शुरुआत हो गई है। रवि किरण, चलिए कुछ लोग लेट ज्वाइन कर रहे हैं। तो ये हुई बुध के गोचर की बात। बुध के, बुध का गोचर तो हर 20-25 दिन में चेंज होता है, राशि परिवर्तन होता है, लेकिन एक बहुत बड़ा राशि परिवर्तन होने वाला है और वो है गुरुदेव का। गुरु जो ग्रह है, इस ये 26 अप्रैल को मेष राशि से निकल के वृषभ राशि में जाने वाले हैं। वृषभ राशि काल पुरुष की कुंडली में धन स्थान होता है, तो वृषभ राशि में गुरु का गोचर स्पष्ट संकेत देता है पूरे विश्व में इकोनॉमी एक अच्छी रफ्तार देखने को मिलेगी, इकोनॉमी में पॉजिटिविटी आएगी। तो ये एक अच्छा संकेत है। गुरुदेव वृषभ राशि में गोचर करेंगे, वर्ल्ड इकोनॉमी में पॉजिटिविटी बढ़ेगी, बहुत सारे लोगों के बैंक बैलेंस बढ़ेंगे, तो Stock market अप जाएगा। इसका एक संकेत गुरुदेव का गोचर।
26 अप्रैल से होने वाला है वृषभ राशि में और गुरुदेव लगभग एक वर्ष वृषभ राशि में रहेंगे। एक्यूरेट कहूं तो नाइन्थ मई 2025 तक, 26 अप्रैल 2024 से नाइन्थ मई 2025 तक गुरुदेव वृषभ राशि में रहने वाले हैं। दूसरी बात है शनिदेव की। शनिदेव का गोचर वो भी 2025 में चेंज होने वाला है। शनिदेव 20 मार्च 2025 को मीन राशि में प्रवेश करेंगे। तब तक 2025 मार्च महीने तक शनिदेव कुंभ राशि में गोचर करते रहेंगे। तो कुंभ राशि में शनिदेव का गोचर धीरे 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 करके शुभ फल, शुभ फल मतलब बिजनेस और इकोनॉमी के लिए, बाकी जन समुदाय के लिए तो ये वॉर वगैरह चीज जो हम देख रहे हैं विदेशों में ये कंटिन्यू रहेगी और भारत पर भी विदेशी आक्रमण का डर बना रहेगा। इस विषय पर मैं अलग से वीडियो बना के डालने वाला हूं। बाकी एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेनेट है stock market, इकोनॉमी, वेल्थ के लिए, वो है शुक्र। शुक्र का गोचर अभी अगर हम देखें 30 मार्च, 30 मार्च शाम को शुक्र अपनी उच्च राशि में प्रवेश करेंगे। छह दिनों के बाद, छह दिन के बाद शुक्र मीन राशि में प्रवेश करेंगे, जो शुक्र की उच्च राशि है। तो stock market में उछाल, सोना चांदी की कीमतों में उछाल हम देख सकते हैं। साथ ही एक्सपेंसेस बढ़ना, लग्जूरियस आइटम पे एक्सपेंसेस बढ़ना, ये सब घटनाएं हम देख सकते हैं। 30 मार्च से लेकर के शुक्र 24 अप्रैल सवेरे तक मीन राशि में रहेंगे।
तो ये कुछ प्लैनेट्स के विषय में हमने चर्चा की, जो planets economy, wealth, stock market पे प्रभाव डालते हैं। दूसरी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर मैं करने वाला हूं, वो है मंगल के विषय में राहु मंगल की युति से होने वाला अंगारक दोष। अभी मंगल देव शनि के साथ कुंभ राशि में है और ऑलरेडी हम देख ही रहे हैं वॉर वगैरह सिचुएशन बढ़ रही है। मंगल और शनि की युति भी अच्छी नहीं है, लेकिन 21 अप्रैल से मंगल मीन राशि में प्रवेश करेंगे, जहां पर राहु पहले से विद्यमान है। तो इनकी जो युति होगी, राहु मंगल की युति, ये अंगारक दोष का निर्माण करेगी। और अंगारक दोष के विषय में हमने पहले भी बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, आप सभी को पता है, आप हमारे वीडियोस देखते हैं। अंगारक दोष का क्या प्रभाव होता है, लड़ाई झगड़ा, वॉर, आगजनी, अकस्मात, एक्सीडेंट, वॉल्केनो इरप्शन, ज्वालामुखी फटना, ऐसी बहुत सारी घटनाएं देश विदेश में सब जगह होती है। तो ये अंगारक दोष के कारण वॉर रिलेटेड सिनारियो और प्रबल बनेंगे, तो इसकी पूरे विश्व पर असर होगी। लेकिन हम देखते हैं stock market पे वॉर का नेगेटिव इफेक्ट इतना नहीं होता है, क्योंकि वॉर में डिस्ट्रक्शन होता है तो डिस्ट्रक्शन को कॉम्पेंसेट करने के लिए कंस्ट्रक्शन करना ही पड़ता है, तो इसलिए वो इकोनॉमी को बूस्ट देता ही है। तो वॉर का इकोनॉमी के ऊपर ज्यादा नेगेटिव इफेक्ट नहीं रहता है, अनलेस एंड अनटिल जिस देश पे भयंकर विनाशकारी आक्रमण होता है उस देश की अर्थव्यवस्था खत्म हो जाती है, लेकिन ओवरऑल विश्व के ऊपर उसका बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं देखने को मिलता है। हाँ, क्रूड ऑयल की कीमतें अगर बढ़ती है तो उसका प्रभाव अवश्य पड़ता है, लेकिन ओवरऑल कॉम्पेंसेशन दूसरी जगह से हो जाता है। अब हम बात करने वाले हैं stock market, स्पेसिफिकली Nifty की बात करेंगे। अब मैं अपना स्क्रीन शेयर चेंज करने वाला हूं। अच्छा, अभी मैं देख रहा हूं कमल जी ने ज्वाइन किया है, रवि किरण जी ने ज्वाइन किया है।
अ, नमस्ते।
नमस्कार सर।
आप अपना कैमरा भी ऑन कीजिए, हमें आपका दर्शन का लाभ भी दीजिए। रवि किरण जी, कमल जी।
असल में किसी के यहाँ आया हुआ था, पर दर्शन तो मैं आपके चाहिए थे। <laughs>
अच्छा अच्छा, ठीक है। रवि किरण जी, अच्छा, सभी को आवाज तो सुनाई दे रहा है ना? कौशल जी को थोड़ा परेशानी थी, ठीक हो गया?
हो गया।
Good good. चलिए अपना डिस्कशन आगे बढ़ाते हैं। अभी मैं Nifty का चार्ट दिखाऊंगा, उसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। तो ये Nifty का वीकली चार्ट है और ये है मंथली चार्ट। मंथली चार्ट में हम देख रहे हैं कि पिछले तीन महीने से जनवरी, फरवरी, मार्च बहुत ही छोटी सी रेंज में Nifty ट्रेड कर रहा है। कंपेयर्ड टू हमने जो नवंबर दिसंबर में तेज उछाल देखा Nifty में, उसकी कंपैरिजन में जनवरी, फरवरी, मार्च बहुत ही छोटी सी रेंज में Nifty ट्रेड कर रहा है। तो टेक्निकली लोगों को यहाँ लग रहा है कि बहुत कड़ा रेजिस्टेंस मिल रहा है Nifty को। बाईस हजार से बाईस हजार पाँच सौ का जो लेवल है, यहाँ पे Nifty को बहुत ही तगड़ा रेजिस्टेंस मिल रहा है। और आरएसआई तो दिखा रहा है ओवरबॉट जोन में पहुंच गया है Nifty. तो यहाँ मार्केट में बड़ी गिरावट का डर लोगों को है। वैसे भी मार्केट में हमने देखा है 2020 में जो बड़ा करेक्शन आया था कोविड पेंडेमिक के वक्त, उसके बाद जो तेज उछाल मार्केट में आया है उसमें 2021 नवंबर से 2022 जून, ये पाँच छह महीना थोड़ा गिरावट आई, उसके बाद और भी उछला है, बहुत हाई चला गया है। वैसे आप हमारे पुराने वीडियोस अगर देखे हैं, पहले से आप हमें फॉलो करते हैं, तो हमने ये 2021 नवंबर से 2022 जून की गिरावट का भी भविष्यवाणी की थी। हमने 2022 दिसंबर से 2022 मार्च अप्रैल 2023 मार्च तक भी Nifty में गिरावट की भविष्यवाणी की थी और हमने अभी रिसेंटली कहा था 2024 जनवरी फरवरी मार्च में मार्केट में उठापटक होगी लेकिन बड़ी गिरावट नहीं आएगी, और वही हमने देखा है। अभी यहाँ से अगर आप लोग यूट्यूब और ट्विटर पे फॉलो करते हैं लोगों को तो शायद आप लोगों को डर होगा कि Nifty, Banknifty मार्केट में बड़ी गिरावट की आशंका लोग जता रहे हैं। तो एस्ट्रोलॉजिकल एनालिसिस जो मैंने किया है उससे ये कंक्लूजन पे मैं पहुँचा हूँ कि 2024 में कोई बड़ी गिरावट मार्केट में आने वाली नहीं है। जो अभी मिड कैप में गिरावट हमने देखी है, Nifty मिड कैप में जो थोड़ी बहुत गिरावट हमने देखी है, ये एक बढ़िया मौका है बाय करने का। मिड कैप में ये हमने थोड़ी बहुत गिरावट देखी है, ये भी अच्छा मौका है और बाउंस इसमें भी ऑलरेडी आ गया है। Nifty mid cap 150, Nifty mid cap 100, ये दोनों ही इंडेक्स लगभग सेम है। Nifty मिड कैप 50, सारे mid cap index almost technical charts पे सेम व्यू दे रहे हैं। तो क्लियर इंडिकेशन इसमें भी है, बाउंस आ रहा है, तो यहाँ घबराने की जरूरत नहीं है। जैसे मिड कैप में हमने 2023 अक्टूबर में भी जो गिरावट देखी थी, बिल्कुल उसी तरह से अभी मार्च में है और यहाँ से और बड़ा अपमूव आ सकता है। तो जो भी multibagger Stocks हमने सजेस्ट किए हैं उसको आप हर एक मल्टीबैगर का हमने इंडिविजुअल जो एनालिसिस किया है उसी के अनुसार उसको आप बाय कर सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं। उसके अलावा एक बहुत ही जबरदस्त मल्टीबैगर स्टॉक आज मैं ढूंढ के लाया हूं, जो दो तीन गुना नहीं लेकिन नौ गुना हो सकता है। मतलब अभी अगर आप इसमें दस हजार इन्वेस्ट करते हैं तो वो नौ गुना ग्रोथ होके नब्बे हजार ऐड होके एक लाख हो जाएगा। दस हजार का एक लाख, नौ से दस गुना हो सकता है। और सिर्फ वहां पर रुकेगा ऐसा नहीं, दो सौ गुना भी हो सकता है। तो एक ऐसा बहुत ही जबरदस्त multibagger स्टॉक मैं ढूंढ के लाया हूं। इसके ऊपर डिटेल्ड में चर्चा हम करते हैं, उससे पहले हम एक पांच दस मिनट का ब्रेक ले लेते हैं। मैं होली का दर्शन करके आता हूं, आप भी अगर करना चाहे तो कर लीजिए। दस मिनट के बाद हम फिर से कनेक्ट करते हैं और हम नए मल्टीबैगर शेयर के विषय में चर्चा करते हैं। ठीक है।